दोस्तों अभी अभी SSC MTS का ऑफिशियल आंसर की जारी कर दिया गया है। जिन भी कैंडिडेट ने 1 सितंबर 2023 से लेकर 14 सितंबर तक अगर आपने इस बीच में परीक्षा दिया होगा तो आप अपना आंसर की चेक कर सकते हैं। ये आंसर की ज़्यादा दिन के लिए अवेलेबल नहीं रहेगा, मात्र आज से लेकर आपको 20 तारीख के शाम 4 बजे तक ये अवेलेबल रहेगा। अगर आपको इसमें किसी भी प्रकार की चैलेंजेज करनी है, ऑब्जेक्शन करनी है, तो ये भी आप 20 तारीख तक ही कर सकते हैं। तो आइए पहले जानते हैं इसे आप अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे डाउनलोड करेंगे। आपके पास मोबाइल होगा, मोबाइल में गूगल ओपन करें और टाइप करें Online Update STM. ये Website आपके सामने खुलेगा जिसको आपको ओपन करना है और आपको नीचे आना है। यहाँ पर लेटेस्ट अपडेट में या नीचे रिजल्ट वाले सेक्शन में जब आप आएंगे तो एक ऑप्शन मिलेगा SSC MTS answer key direct link, जिस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको नीचे आना है, इंपॉर्टेंट लिंक का डायरेक्ट सेक्शन है और यहाँ पर देखेंगे डाउनलोड आंसर की का डायरेक्ट लिंक आपको दिया गया है, जिसके सामने आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर कुछ जानकारी आपको फिल करनी होगी, जिसमें सबसे पहले आपको अपना रोल नंबर, ये रोल नंबर आपके एडमिट कार्ड पे दिए गए होंगे, एडमिट कार्ड को आप चेक करेंगे मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है। पासवर्ड क्या डालेंगे तो आपके एडमिट कार्ड पे ये पासवर्ड भी दिया गया है, उससे डालेंगे। और एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है लॉगिन का, जिस पर क्लिक करना है। लॉगिन करते ही आपके सामने इस प्रकार देखेंगे इंस्ट्रक्शन खुलता है। नीचे आपको आना है, एक ऑप्शन क्लोज का मिलता है जिस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर देखेंगे एक ऑप्शन आपको मिलता है व्यू पेपर एंड क्वेश्चन का, जिसके सामने आप नीचे देखेंगे एक ऑप्शन यहाँ पर क्लिक here का मिलता है। सिंपली यहाँ पर जो हेयर है ये आपका हाईलाइट रहेगा, उस वाले हेयर पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आप इसका जो प्रिंट है आप यहाँ से ले सकते हैं, प्रिंट का ऑप्शन दे दिया गया है। और नीचे आएंगे तो मिलान कैसे करना समझ लीजिए। जैसे एक नंबर जो आपके प्रश्न है इसका जो राइट आंसर है, जो ग्रीन टिक लगा हुआ है, ये आपका राइट है। और आपको देखना है कि आपने एक नंबर जो प्रश्न है उसका जवाब कौन दिया है। तो यहाँ पर जब आप आएंगे तो एक ऑप्शन मिलता है कि आपने कौन सा आंसर चूज किया था वो मिलता है, मतलब कि आपने ऑप्शन नंबर एक ही चूज किया है तो यहाँ पर बताया गया है कि आपने एक चूज किया है। इसी अनुसार सेकेंड नंबर क्वेश्चन देखिएगा और इसका कौन सा राइट आंसर है वो देख लीजिएगा और आपने कौन सा चूज किया था उसकी जानकारी आपको देख लेना है। तो ये प्रक्रिया है जहाँ से आप आसानी से अपना आंसर की को चेक कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। अब अगर इसमें किसी भी प्रकार की आपको ऑब्जेक्शन करनी है तो ऑब्जेक्शन भी आपको 20 तारीख तक ही होगा। एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पर रेज ऑब्जेक्शन, जिसके सामने आपको क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक here का ऑप्शन मिलता है जिस पर आपको क्लिक करना है। आपके सामने ऑब्जेक्शन वाले जो पेज है वो खुलता है, यहाँ से आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। तो दोनों प्रक्रिया हमने आपको बताया है। वीडियो अगर आपको पसंद आ हो तो इसे लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन करें। धन्यवाद।